नमस्कार, स्वागत है बच्चों आपका Self Study के चैनल में। और आज हम अपनी इस वीडियो में बात करने वाले हैं सबसे बड़ा विषय बेरोजगारी को लेकर। मतलब ये हर एक इंसान के आज की टाइम में मतलब बहुत बड़ा इशू बना हुआ है। भारत में बेरोजगारी बढ़ रही है और बहुत ज़्यादा तेज़ी से बढ़ रही है। अब उसके रीज़न क्या है और बेरोजगारी किस किस कारण से बढ़ रही है, उसको रोका कैसे जा सकता है और इसके असर क्या पड़ते हैं इकोनॉमी के ऊपर या देश के ऊपर, इन सब चीज़ों को हम देखने वाले हैं इस वीडियो में। चलिए, अभी हाल फिलहाल में centre for monitoring Indian economy C M E C M I E ने आंकड़े प्रस्तुत किए हैं। दो हज़ार दिसंबर 2021 में भारत की बेरोजगारी बीते चार महीनों में अपने सस, मतलब उच्चतम स्तर पर यानी शीर्ष सबसे हाईएस्ट स्तर पे पहुंच गई है 7.9%। देखिए, जब कोरोना के टाइम में थी ये बेरोजगारी, एक टाइम जब कुछ टाइम पहले 9% भी पहुंच गई थी, लेकिन उसके बाद कुछ डाउन आई, 7% तक पहुंची, लेकिन अब फिर से ऊपर उठने लगी है। रीज़न क्या है? रीज़न भाई Omicron आ गया है, Omicron वेरिएंट आया है, जिसके चलते कुछ राज्य सरकारों ने अपने प्रतिबंध लगाने स्टार्ट कर दिए हैं। अब जिन प्रतिबंधों के कारण कंजम्पशन में जिनके ऊपर असर पड़ने वाला है, अब कंजम्पशन पे असर पड़ेगा, ऑब्वियसली प्रोडक्शन पे असर पड़ेगा। ऑलरेडी जैसे गवर्नमेंट ने अपनी गाइडलाइंस निकाली है कि 50% जो है वो कैपेसिटी रखनी होगी किसी भी होटल के अंदर या रेस्टोरेंट के अंदर, जिसके चलते असर तो पड़ने वाला है इकोनॉमी के ऊपर, नो डाउट। क्लियर यहाँ पे। अब यहाँ पर 7.9% का मतलब क्या है, इसको मैं समझाऊंगा कि 7.9% का मतलब क्या होता है, कितनी बेरोजगारी हो गई है, ये रेट कैसे निकाला जाता है अनएम्प्लॉयमेंट का। और पूरे भारत में तो 7.9% पहुंच गई है। पूरे भारत में किस राज्य की सबसे ज़्यादा, किस राज्य में सबसे ज़्यादा बेरोजगारी है, वो है हरियाणा। यानी दूध दही का खाना यहाँ पर सबसे ज़्यादा है बेरोजगारी, 34.1%, मतलब इस ये रेट चल रही है यहाँ पर। फिर आते हैं राजस्थान के ऊपर, राजस्थान में 27 पॉइंट के करीब चल रही है यहाँ पर, 24, 27.4 या 1 के करीब जो है यहाँ पे बेरोजगारी चल रही है। शहरों में बेरोजगारी सेवन पर, सेवन परसेंट के रेट से चल रही है और ग्रामीण में 9% के रेट से चल रही है। तो भाई साहब ये आंकड़े हैं, CMIE ने ये आंकड़े प्रस्तुत किए हैं, अभी हाल फिलहाल की ताज़ा ताज़ा रिपोर्ट इन्होंने निकाली है। चलिए एक बार बात कर लेते हैं बेरोजगारी के बारे में। बेरोजगारी कहते किसको हैं? देखिए, कोई भी व्यक्ति अगर किसी काम में, इकोनॉमिक एक्टिविटी में लगा हुआ है, उसको कहते हैं रोजगार, उसको रोजगार मिला हुआ है। लेकिन क्या हो और वो इंसान जो काम करना चाह रहा है और काम की तलाश में है और उसको काम नहीं मिल पा रहा है, तो उस चीज को कहते हैं बेरोजगारी। क्लियर? और बेरोजगारी मतलब अनएम्प्लॉयमेंट किसी भी देश की अर्थव्यवस्था की हेल्थ दिखाता है कि वहां पे अर्थव्यवस्था कैसी है, अच्छी चल रही है, बुरी चल रही है। ऑब्वियसली अगर इकोनॉमी अच्छी है, वहां पर इंडस्ट्रीज आ रही हैं, इन्वेस्टमेंट कर रही हैं, तो वहां के लोगों को रोजगार की कमी नहीं होगी। तो ये एक चीज दिखाती है।
आइए जरा, बेरोजगारी को सामान्यतः बेरोजगारी दर के रूप में मापा जाता है। बेरोजगारी दर यानी Unemployment Rate के रूप में मापा जाता है। श्रम बल में शामिल व्यक्तियों की संख्या में से बेरोजगार व्यक्तियों की संख्या, संख्या को भाग देकर प्राप्त किया जाता है। क्या मतलब हुआ इसका, अभी समझाता हूँ। देखिए, मैं कहता हूँ कि अस्सी लोग जो हैं वो काम कर रहे हैं, बीस लोग तलाश कर रहे हैं, मतलब ये काम करना चाहते हैं, इनके पास जॉब नहीं है लेकिन ये काम कर रहे हैं। इन दोनों की इन इन दोनों को ऐड कर दो, ठीक है, इन दोनों को ऐड करके जो अनएम्प्लॉयमेंट है, अनएम्प्लॉयड जो व्यक्ति हैं ये बीस हैं, तो बीस बटे सौ कर दो और उसको मल्टीप्लाई कर दो सौ से, तो भैया रेट क्या निकल के आएगा आपके सामने, ट्वेंटी परसेंट। क्लियर यहाँ पे तो ट्वेंटी परसेंट की बेरोजगारी यहाँ पे रेट चल रहा है। भारत में कितना है, सेवन पॉइंट नाइन, करीबन करीबन आठ मान लो, यानी सौ व्यक्तियों में से आठ जो लोग हैं मतलब कि बेरोजगार हैं, बाकी नाइन्टी टू को तो भैया जॉब मिली हुई है। तो सर इसमें प्रॉब्लम क्या है, नाइन्टी टू तो आठ तो है भाई, इसको जब आप बड़े पैमाने पे माप के देखोगे ना, ये तो सौ पे मापा है आपने, जब इसको हजारों लाखों करोड़ों के ऊपर मापा जाएगा ना तो ये संख्या बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। और बेरोजगारी बढ़ने से इंसान के ऊपर बहुत दबाव पड़ता है। मतलब सोचकर देखो, एक व्यक्ति जिसके पास काम नहीं है वो क्या करेगा अपना घर चलाने के लिए, ऑब्वियसली इलीगल काम करने स्टार्ट कर देगा या नशा पता स्टार्ट कर देगा। तो बहुत ज़्यादा फर्क पड़ता है उस परिवार के ऊपर जिसके पास जॉब नहीं है, वहाँ पर उस पर, उन परिवार के ऊपर तो भाई साहब बता ही नहीं सकते, क्योंकि जैसा मैंने देखा है लॉकडाउन के टाइम में बहुत लोगों ने बहुत कुछ सहा है। क्लियर। अच्छा, N S S O national sample survey organisation ने अपनी एक डेफिनेशन निकाली है। उस डेफिनेशन के अकॉर्डिंग क्या है कि बेरोजगारी को मापा कैसे जाता है, क्या किसको कहेंगे बेरोजगारी, किसको कहेंगे रोजगार। रोजगार उसको कहते हैं अगर वो किसी इकोनॉमिक एक्टिविटी में लगा हुआ है, काम कर रहा है, तो वो रोजगार है। बेरोजगार उसको कहेंगे जो काम की तलाश में है या फिर का, काम की तलाश में है, काम के लिए उपलब्ध है लेकिन उसके पास जॉब नहीं है, वो होगा बेरोजगार। दूसरा, न तो वो काम कर रहा है न वो तलाश है, तो भाई इसको बेरोजगार नहीं कहेंगे। अब यहाँ पर ये कह रहा है कि पहले दो चीज़ों को मिला दो, पहले दो चीज़ों को मिला दो और जो अनएम्प्लॉयड हैं उनको डिवाइड कर दो टोटल श्रम बल से यानी लेबर पावर से, तो वो आपके सामने रेट निकल के आ जाएगी। तो ये आपके सामने फॉर्मूला दे रखा है। क्लियर यहाँ पे। अब कुछ बेरोजगारी के प्रकार भी जान लेते हैं, कितने टाइप की बेरोजगारी होती है। एक होती है प्रच्छन्न बेरोजगारी, डिसगाइज्ड, डिसगाइज्ड Unemployment. इसमें क्या होता है कि देखिए एक, एक जगह ऐसी है जहां पर लोगों की रिक्वायरमेंट चार है लेकिन वहां भर रखे हैं आठ, जैसे कि हमारे होगी खेती, जहां पर धान लगाने के लिए व्यक्ति चाहिए थे कितने, सिर्फ तीन लोग चाहिए थे, तीन लोग उस खेत में धान लगा सकते हैं, लेकिन वहां पर तीन की जगह भर दिए छह, यानी ज्यादा जन, ज्यादा लोग भर देना वहां पर, ठीक है। ये एक तरीके की प्रच्छन्न बेरोजगारी होती है। एक मौसम बेरोजगारी होती है, मौसमी बेरोजगारी यानी सीजनल Unemployment. जैसे कि आपको पता है कि भारत एक कृषि प्रधान देश रहा है जहां पर ज्यादातर जनसंख्या जो है यानी पचास परसेंट के लगभग आसपास या उससे ऊपर कृषि के ऊपर डिपेंडेंट करती है। वहां पर एक टाइम के बाद कभी होता है ना कि अब यहाँ पर उगानी है, उगाने के लिए यानी बुआई करनी है, कटाई करनी है, तब तो एम्प्लॉयमेंट जनरेट होता है, लेकिन काफ़ी टाइम के यहाँ पर लोग जो है उनके पास एम्प्लॉयमेंट नहीं होता। फिर आती है संरचनात्मक बेरोज संरचनात्मक बेरोजगारी यानी स्ट्रक्चरल Unemployment. स्ट्रक्चरल Unemployment का मतलब है कि देखिए आप डिग्री लेके घूम रहे हो किसी और चीज़ की, लेकिन मार्केट में उसकी कोई वैल्यू नहीं है। सीधी सी बात है कि मार्केट में रिक्वायरमेंट है किसी और चीज़ की, आपके पास वो स्किल नहीं है, तो ये जो चीज़ है वो कहलाती है स्ट्रक्चरल Unemployment. भारत में सबसे बड़ा कारण यही है। भारत में जिस तरीके की आवश्यकता है स्किल की वैसी है ही नहीं यहाँ पर, वैसी नो, उन, मतलब कि लोगों के पास कुछ और डिग्री है या फिर कहीं उनके पास है ही नहीं, और जो रिक्वायरमेंट है मार्केट के अंदर वो उनको स्किल नहीं मिल रही है, जिसके कारण जो है जॉब नहीं मिल पा रही है उनको। क्लियर, एक होगी। फिर होती है चक्रीय बेरोजगारी यानी साइक्लिक Unemployment. ये जो होती है मंदी के दौरान आती है, जब मतलब रिसेशन आता है मार्केट के अंदर, तब एक तरीके की बेरोजगारी यहाँ पर हो जाती है। ये पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में होता है। फिर आती है तकनीकी बेरोजगारी। तकनीकी बेरोजगारी का मतलब होता है यानी टेक्नोलॉजी से जो जॉब जाने वाली है, ऑटोमेशन जो आ रहा है उससे कितनी जॉब पे प्रभाव पड़ता है, ये क्यों होता है। देखिए 2016 में वर्ल्ड बैंक ने एक भविष्यवाणी की है भारत के लिए कि भारत में जो ऑटोमेशन से जॉब के लिए खतरा जो एक रेशो बन रहा है वो 69% बन रहा है हर साल। अब एक तरीके से देखा जाए, ये मैं थोड़ा सा इसको मैं उतना फेवर नहीं करता हूँ, क्योंकि अगर टेक्नोलॉजी बढ़ रही है तो उसको सीखने के लिए लोगों की एक तरीके यहाँ पर रिक्वायरमेंट भी बढ़ रही है कि हमें ये टेक्नोलॉजी चाहिए तो लोग उसको सीख रहे हैं। तो ये एक तरीके की आ, मैं इसको इतना फेवर नहीं करता हूँ। टेक्नोलॉजी से इतना कुछ अफेक्ट पड़ता है, लेकिन टेक्नोलॉजी से आ, उसको कारीगर भी तो चाहिए ना चलाने के लिए उस टेक्नोलॉजी को। तो एक चीज़ ये हो गया। अब आते हैं आगे, एक होती है घर्षण बेरोजगारी यानी फ्रिक्शनल Unemployment. फ्रिक्शनल Unemployment का मतलब होता है कि एक व्यक्ति अपनी जॉब को छोड़कर, मतलब कि उसको एक बढ़िया जॉब मिल गई है, अब वो उस बढ़िया जॉब में ट्रांसफर कर रहा है, तो एक होता है ना टाइम पीरियड कि भैया मैं इस कंपनी से अपना हिसाब निकाल लूँ फिर बी कंपनी में मुझे जाना है, तो वो ए से बी में जाने का जो टाइम होता है ना उसके बीच में जो जॉब नहीं होती वो होती है फ्रिक्शनल जॉब। ये एक तरीके से स्वैच्छिक बेरोजगारी है, यानी आपने अपनी इच्छा से एक अच्छी नौकरी के लिए अपनी पुरानी जॉब छोड़ दी है। फिर होती है वैल्यू वैल्यूनरेबल Unemployment. इसका मतलब होता है, वैल्यूरेबल एम्प्लॉयमेंट का मतलब होता है कि एक व्यक्ति ऐसी जगह पे काम कर रहा है जहां पर कोई आ, उसका डेटा नहीं रखा जा रहा है कि वो यहाँ काम कर रहा है, उसके वहां पर कोई रिकॉर्ड नहीं है। क्लियर। ये भारत में सबसे बड़ा कारण है बेरोजगारी का, क्योंकि यहाँ पर पता ही नहीं है कितने लोग लगे हुए हैं कितने लोग नहीं लगे हुए हैं, कोई लीगल चीज़ नहीं है यहाँ पर। क्लियर। अब भारत में बेरोजगारी के कारण क्या है? भारत में बेरोजगारी के कुछ एक कारण है, जैसे सामाजिक कारक हो गए यानी सोशल फैक्टर। सोशल फैक्टर बोले तो भारत में जाति व्यवस्था प्रचलित है, आपको पता है कास्टिज्म चलता है हमारे देश के अंदर, जहां पर कुछ लोग ये मानते हैं कि एक पर्टिकुलर काम तो ये वाली सोसाइटी करेगी और दूसरी सोसाइटी ये वाला काम नहीं करेगी, जिसके चलते यहाँ पर बेरोजगारी बढ़ रही है।
बड़े व्यवसाय वाले बड़े संयुक्त परिवार में से बहुत से ऐसे लोग होंगे जो काम नहीं करेंगे और अपनी परिवार की आय पर निर्भर करते हैं। जैसे कि मैंने देखा हुआ है, जब मैं दिल्ली में जब था वहाँ पर किराए पे रहता था, तो मैंने ऐसे ऐसे लोगों को देखा है, भाई साहब बिल्कुल सेठ बन के अपने गले में सोने की इतने मोटी सी <laughs> चैन पहन के बैठे रहते हैं पूरा पूरा दिन। तो उनसे पूछो भैया तुम काम क्या करते हैं? अरे कुछ नहीं रे, हमारे बाबू हमारे लिए घर छोड़ के गए हैं, अच्छा खासा किराए पे चढ़ा रखा है हमने और हमारा काम चल रहा है। तो ये एक तरीके का हो गया। लेकिन ये तो मैंने छोटा सा उदाहरण दिया, ये तो बहुत बड़े बड़े लोग भी होते हैं। एक होती है जनसंख्या का तीव्र विकास। जनसंख्या का तीव्र विकास यानी जैसे जैसे जनसंख्या बढ़ रही है तो एक बेरोजगारी की मतलब कि जॉब मांगने वालों की जनसंख्या भी तो बढ़ रही है ना। जनसंख्या बढ़ेगी, उनको अपने मतलब भैया जनसंख्या आगे बढ़ रही है, उनको भूख लगेगी, पेट में तो रोटी चाहिए ना जाने के लिए, तो वो पेट में रोटी चाहिए, या तो भैया गो जॉब दे दो या वो इलीगल काम करना स्टार्ट कर देंगे। तो जनसंख्या भी सबसे बड़ा कारण है। कृषि का प्रभुत्व, लेकिन इससे एक इफेक्ट भी मतलब होता है कि जनसंख्या बढ़ रही है तो आपके सामने अवसर भी पैदा हो रहे हैं। एक होता है कृषि का प्रभुत्व। कृषि का प्रभुत्व यानी डोमिनेंस है एग्रीकल्चर का। कैसे है कि हमारे देश में आज भी कृषि जो है वो डेवलपमेंट नहीं हुई, इसकी अंडर अंडर डेवलपमेंट अंडर डेवलपमेंट है, वो अभी चल रही है। और यहाँ पर हमारे देश में ज़्यादातर जो चीज़ें कृषि के ऊपर निर्भर हैं वो मौसमी है, मतलब कि सीजनल है सारी की सारी। बारिश होती है तो अच्छी फसल होती है, बारिश के ऊपर काफ़ी सारी चीज़ें हमारी डिपेंडेंट करती हैं, जिसके चलते यहाँ पर अनएम्प्लॉयमेंट जनरेट होता है। एक होता है fall of cottage and small industries, कुटीर और लघु उद्योगों का पतन हो रहा है, जिसके चलते क्या हो रहा है कि यहाँ पर लोगों में कमियाँ, लोग जो हैं अनएम्प्लॉयड हो जा रहे हैं, कारीगर जो हैं इनकी इनमें पतन हो रहा है, इन उद्योगों के अंदर स्मॉल इंडस्ट्रीज़ हैं इनमें कमी आ रही है, जिसके चलते यहाँ के जो कारीगर हैं वो बेरोजगार हो रहे हैं। श्रम की गतिहीनता, श्रम की गतिहीनता बोले तो इमोबिलिटी ऑफ लेबर, ये तो इंग्लिश उच्चारण कर दिया मैंने एक तरीके का। इसका मतलब ये होता है कि एक व्यक्ति अपना शहर छोड़ के दूसरे शहर में जाना नहीं चाहता, दूसरे शहर में जॉब है लेकिन वो दूसरे शहर में इसलिए नहीं जाना चाहता क्योंकि वहाँ पर भाषा अलग है, शायद धर्म अलग है, वहाँ की जलवायु अलग है, या अपने परिवार से दूर नहीं रह सकता। मोह माया भैया, सब मोह माया। फिर आते हैं शिक्षा प्रणाली में दोष। पूंजीवादी दुनिया के अंदर नौकरियों का अत्यधिक विशिष्ट हो गई हैं। बोले तो भैया इस देश में उस इंसान की या फिर इस दुनिया में ज़्यादातर उन इंसानों की ज़्यादा वैल्यू की जा रही है जिनके पास एक पर्टिकुलर स्किल हो, जो उनके इस कैपिटलाइजेशन के अंदर वहाँ पर उनको पैसा कमा के दे सके। तो जिसके चलते इतनी शिक्षा, मतलब जिस शिक्षा की जरूरत है वास्तव में, वो शिक्षा भारत में प्रोवाइड नहीं की जा रही है। तो यहाँ क्या हो रहा है, इस प्रकार में बहुत, इस प्रकार बहुत से लोग जो कार्य करने के इच्छुक हैं वे कौशल की कमी यानी स्किल की कमी होने के कारण बेरोजगार हुए बैठे हैं भाई। क्लियर, मतलब शिक्षा प्रणाली भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। डिग्री ऐसे ऐसे कॉलेज बैठे हैं जो ऐसी ऐसी डिग्री दे देते हैं लेकिन प्रैक्टिकली उन्होंने आज तक ज़िंदगी में नहीं करवाया होगा, किसी बच्चे को लैब के अंदर ही नहीं डाला होगा उन्होंने, और वो कहते हैं कि लो भैया तुम्हारी एक बीटेक की डिग्री हमने दे दी है, जाओ जॉब कर लो। भैया जॉब कौन देगा उसको जब तक तुमने उसको प्रैक्टिकली कोई नॉलेज नहीं दी है तो। क्लियर। अब सरकार क्या कर रही है? अरे सरकार कर रही है ना आपके लिए कुछ चीज़ें चला रखी हैं सरकार ने, जैसे आजीविका और उद्यम हेतु सीमांत व्यक्तियों के लिए समर्थन, यानी जिसको स्माइल एक छोटा नाम है, ये एक स्कीम चला रखी है। पीएम दक्ष, प्रधानमंत्री दक्ष और कुशल संपूर्ण हितगारी योजना मनरेगा चला रखी है। पीएम प्राइम मिनिस्टर यानी प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना चला रखी है। स्टार्टअप इंडिया योजना चला रखी है। ये सारी चीज स्कीम भारत ने, भारत सरकार ने चला रखी है कि भैया थोड़ी बहुत हम बेरोजगारी कम कर सकें। फिर आगे की राह बोले तो भैया क्या कर सकते हैं, प्रमोट करना होगा हमें लेबर इंटेंसिव इंडस्ट्रीज को, जैसे कि फूड प्रोसेसिंग हो गया, लेदर एंड फुटवियर मार्केट होगी, वुड मैन्युफैक्चर होगी, फर्नीचर्स हो गए, ये टेक्सटाइल होगी। इन इंडस्ट्रीज में जहां पर ज़्यादातर लोगों को काम मिल सकता है, यहाँ पर इंसेंटिव देने होंगे। डिसेंट्रलाइज करना होगा हमें उद्योगों के। कुछ उद्योग ऐसे हैं जहां पर सरकार का थोड़ा प्रभुत्व हमें कम करना होगा ताकि वहां पर लोगों को रोजगार मिल सके। ग्रामीण क्षेत्रों में विकास करना होगा ताकि शहरों में वो आकर रोजगार मतलब ना खोजें और वहां पर जो शहरों में रहने वाले जो लोग हैं वहां पर उनके लिए नौकरी का दबाव कम हो वहां पर। क्लियर। दूसरी चीजें, एक नेशनल ड्राफ्ट बनाना होगा, नेशनल एम्प्लॉयमेंट पॉलिसी हमें लेके आनी होगी। उस पॉलिसी के अंदर हमें क्या करना होगा या सरकार को क्या करना होगा कि इंसान सर जो व्यक्ति है उसके स्किल के ऊपर हमें काम करवाना होगा। फॉर्मल इनफॉर्मल सेक्टर में लोगों को अच्छी से अच्छी जॉब मिल सके इसको बढ़ावा देना होगा। प्राइवेट जो प्राइवेट सेक्टर है उनके अंदर इन्वेस्टमेंट लानी होगी। जो व्यक्ति खुद काम कर रहा है उसका आप कैसे आ, मतलब कि उसकी कैपेबिलिटी को कैसे स्ट्रेंथ कर सकते हैं, वहां पर उसके लिए वह काम करने होंगे। तो ये सारे काम करने पड़ेंगे। क्लियर हुआ? तो ये तो था एक बेरोजगारी के ऊपर छोटा सा प्यारा सा लेसन। तो आप लोगों को पसंद आया है तो लाइक कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं चैनल को, और ज़्यादा ही पसंद आ गए हैं तो भैया शेयर कर दीजिए वीडियो को भी और चैनल को भी। और हाँ, अरे अरे पीडीएफ पीडीएफ सर कहाँ मिलेगी इसकी? पीडीएफ आप लोगों को मिल जाएगी, टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा आपको, इसमें क्या कहते हैं इसको, डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर जाकर वहाँ पर ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम का है, फेसबुक ग्रुप का है, फेसबुक पेज का है, सब चीज़ें आप लोगों को अवेलेबल हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.